नमस्कार में पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज इस बक्त की बड़ी ख़बर आपको बता दे कि राजत विधायक ने बीजे पर बड़ा आरोथ लगा दिया है आपको बता दे कि कल देर शाम बेगु सराय में जो गोली कांड हुआ उसको लेकर लगातार बीजे पी महागडबंदन को राजत को जदियू को घेरते वे नजर आ रही थी लेकिन अब राजत विधायक ने बीजे पर बड़ा हमला बोला है क्योंकि साफ लबज सचमुझ जंदर राज आ गया है तो इसका जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है ये पहले से प्रायोजित भी हो सकता है ये बीजे पी बिपक्ष द्वाड़ा भी करवाया जा सकता है इतना बड़ा आरोफ लगा रहे हैं बीजे पे आप खुद सुनिये अगर पहले परशासन बोल देगा तो अपरादी सचेत हो जाएंगा इसलिए नहीं सी प्रभारी मत्ति जी को सुच्छा दिया गया हो आरहे है तो आपने ललन यादब को सुना उन्होंने साफ लबजों में इतना बड़ा आरोब BJP पर लगा दिया है उनका कहना है कि ये घटना पहले से प्रायोजित भी हो सकती है ये बिपक्ष BJP द्वाडा भी करवाया जा सकता है अहाला कि जब उनसे ये पुछा गया कि क्या proszę विपक्षीयम के जेसवी आदब पिरित पडिवार से मिलने के लिए आ रहे हैं डिपक्षीयम के जब बेगु सराय आ रहे हैं जो पिरित अस्पताल में भरती है, जो इलाज रत है, उनसे मिलने आ रहे हैं, अब देखने वाली बात हुगी कि जहां एक तरफ BJP आज बेगु सरायबन का अबाहन कर चुकी है, और दूसरी तरफ राजत के विधायक ने इतना बड़ा और इतना गंभीर आरोफ BJP पर लगाय है, जो बेगु सराय में गोली हत्याकांड हुआ, वो पहले से प्रायोजित भी हो सकती है, और BJP फिपक शुद्वारा भी करवाई जा सकती है, अब देखना होगा कि BJP के नेता इस बात का कैसे जबाब देते हैं, आप देखने लाइस टीज, हमारे साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेस्बुक पेच को लाइक करना, ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद